भाई आज थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है तो इसलिए बिल्कुल भी मन नहीं था आज कोई भी पॉडकास्ट बनाने का। लेकिन अचानक से मैंने रिलैक्स होने के लिए फ़ोन हाथ में उठाया तो मैंने देखा कि ये जो फ़नी बाबू है ना, यानी कि घर जमाई बाबू, यानी कि ये कह लो कि जो कोई काम धाम नहीं करते, जो अपने Maa-Baap को छोड़कर ससुराल में रह रहे हैं, घर जमाई, वो एक ऐसी स्टोरी लगा रहे हैं जिसको देखकर मुझे रहा नहीं गया कि चाहे भले ही मैं छोटा सा पॉडकास्ट बना कर जाऊँ, लेकिन आप सबके साथ ज़रूर शेयर करूँगी कि ये लोग दिखावे के लोग होते हैं, या फिर मैं कहूँ अगर देसी तरीके में ऊँची दुकान फीके पकवान, या फिर मेरी जो हमेशा की ही जो डायलॉग है, या फिर मेरी हमेशा की जो कहावत है ना, वो कहावत, दूसरों को नसीहत और ख़ुद को फजीहत। क्या है, चलिए पूरी बात बताते हैं। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि मेरे आने वाली video की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। तो मैंने देखी स्टोरी, भाई स्टोरी इन्होंने दो स्टोरी शेयर की हुई है। तो मैं कब से थोड़ा सा नॉर्मल होने की कोशिश कर रही थी, तो फ्लक्सोन वगैरह ले लिया। जब उससे मुझे थोड़ा सा बेटर फील हुआ तो मैंने कहा चलो आपके साथ शेयर करते हैं कि मैंने एक्चुअली क्या देखा और मुझे क्या फ़ील हुआ और आपको क्या फ़ील हुआ, प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो इन्होंने पहली स्टोरी एक डाल रखी थी जिसमें एक जो है बहुत बड़े बड़े से कोई मौलाना है जो बहुत बड़े बड़े वो बातें बता रहे हैं और ज्ञान दे रहे हैं। वो किस बात के लिए कि पैसा आ जाने से इंसान इंसान को कुछ नहीं समझता, अपनी औकात भूल जाता है। और भी कई सारी बातें, मतलब उन्होंने ये पंद्रह सेकंड का कुछ है जिसमें पंद्रह सेकंड में बहुत सारी बातें बोली। लेकिन कैप्शन का नाम यही था, चार पैसे हमारे आ जाएं हम अपनी औकात भूल जाते हैं, जो बिल्कुल करेक्ट है और इन पे सूट भी करता है। भाई चार पैसे आ गए तो इन्होंने कौन सा रिश्तेदारों को रिश्तेदार समझ लिया है। आगे वो मौलाना कहते हैं चार पैसे हमारे आ जाएं तो हम अपनी औकात भूल जाते हैं, हम तकब्बुर करना शुरू कर देते हैं, गुरूर घमंड, तकब्बुर जिसको कहते हैं, जिनको नहीं समझ में आएगा तो घमंड, गुरूर, ईगो और अपनी झूठी शान दिखाने में इतने बिज़ी हो जाते हैं कि हम लोगों को भूल जाते हैं कि जो साथी हैं ना, पता है हमारे इस्लाम में क्या कहते हैं कि ये कहते हैं कि चैरिटी भी जो है ना पहले अपने घर से शुरू है। अगर एक भाई बहुत अच्छा कमा रहा है और एक भाई जो है उसकी आमदनी अच्छी नहीं है तो बाहर वाले को किसी थर्ड पर्सन को देने के या उससे बाहर वाले को किसी को देने से बेहतर है अपने भाई को पहले दिया जाए, तो वो भी अल्लाह के नज़र ही होती है वो सारी चीज़ें। और वो आया भी है इस्लाम में कि भाई ही भाई के लिए खड़ा होता हुआ नज़र आएगा। आगे वो कहते हैं तकब्बुर आ जाता है, हम बंदे को बंदा नहीं समझते, जैसे कि ये लोग हैं, ये कहाँ अपने रिश्तेदारों को रिश्तेदार समझते हैं बड़े ही ओहदे में। मैं ख़ास तौर से बात करूँगी जनाब एंड मुंबई फैमिली वालों की, यानी कि वो ऐसे हो गए हैं कि उन लोगों ने ना पुप्पी लोगों को, ददियाल वाले लोगों को ऐसा नीचा और गिरा हुआ समझ रखा है कि उनको ना अपने लेवल का, अपनी औकात का नहीं समझते। यही वजह है कि ना उनके लिए कुछ भेजना, उनसे ले तो ज़रूर लेंगे सब चीज़ें, लेकिन कुछ भेजना हो तो आए हाय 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 इनको सबसे ज़्यादा कमी इन्हीं को आ जाती है, जबकि ये क्या है हमारे यहाँ कहावत है और इवन सबके यहाँ मेरी कई सारे subscriber हैं जो भी ये कहती हैं कि हमारे यहाँ क्या सबके यहाँ यही कहावत है कि धी ध्यानी यानी कि घर की बेटी और जो बुआएँ होती हैं ना, उनको देने से अल्लाह ताला और दुगना देता है, क्योंकि उनकी अपनी किस्मत से तुम्हें मिल रहा है, वो अपनी किस्मत का ले रही हैं, वो तुम्हारा नहीं ले रही हैं। तो अगर तुम कमा रहे हो, तुम्हारे पास एक्स्ट्रा है उनको देने के लिए, तो वो उनकी खुद की किस्मत का अल्लाह ताला ने तुम्हें दिया है। तो इतने क्या इन्होंने बेचारों ने गलती कर दी, गुनाह कर दिए, ऐसे क्या इन्होंने नाजायज़ तरीका जो है उनके साथ गलत तरीके से पेश आए हैं या फिर उनको जो है नाहक परेशान किया है। फुप्पियों ने कितनी सीधी सादी सी शरीफ सी दिखाई देती हैं। अच्छा भाई, दूसरी बात ये देखो, ये तकब्बुर है क्या है, मतलब तुमने एक बार को पहले तो मना कर दिया था कि खुद के ही मामा, सगे मामा के यहाँ पे शादी में जाने के लिए अपनी सगी नानी को मना कर दिया। और वो तो देखो नानी भी तो देखो देवते की बात मान रही है, यानी कि अपने नाती की बात मान रही है, अपने पोते की, अपने बेटे की, अपनी पोती का ख्याल नहीं किया और शादी में नहीं गई। उसी गांव में रहते हुए, उसी घर में, मोहल्ले में रहते हुए वो अपनी पोती की शादी में नहीं गई। तो ये तकब्बुर नहीं है तो क्या है? तुम कौन होते हो किसी को रोकने वाले? तुम अपने रिश्ते निभाओ ना। तुम कैसे ये हिमाकत कर सकते हो कि नहीं हम तो मिलेंगे नहीं भाई, क्योंकि हमारी उनसे अनबन है, तो हम उसकी बच्ची के दादी से भी रोक लेंगे, जिससे कि वो भी जो है अपने सर पे प्यार से आशीर्वाद देना या प्यार से दुआएं देना या जो है उनको जो है दुआ ब्लेसिंग ये सब चीज़ें ना दे सके। आ, खाला, हालांकि वो दादी क्या ही दे देंगी, आप मुझे बताओ, उनके पास कुछ है देने के लिए? अगर है तो सिर्फ दुआएं हैं रुखसत के टाइम अपनी बेटी को, अपनी पोती को दुआएं देने के लिए। अगर वो चली जाती तो क्या ही हो जाता। देखिए आपके आपसी रिश्ते कितने भी ख़राब हों, आप आपस में रखो ना, आप दूसरों पे कैसे थोप सकते हो? और ऐसे ही हो सकता है यही रीज़न हो कि इन्होंने मना कर दिया हो। वो लड़की माशा, मेरे एक subscriber ने पॉइंट आउट किया और जो कि बिल्कुल वैलिड था, उनके लिए थ्री क्लैप कि उन्होंने इस बात का पॉइंट आउट किया और नोटिस किया और हमें भी नोटिस कराया कि देखो वो जो लड़की है मायशा, वो हमेशा इनके यहाँ पे आती थी, लेकिन इस बार वो दिखाई बिल्कुल भी नहीं दी। वो जो कारी मामू हैं जो इनके यहाँ ही रहते हैं, वो एक बार भी आते जाते हुए दिखाई नहीं दिए। क्या इनके जो है वो समधी नहीं लगते हैं? अगर वो सगे मामू हैं और ये इनके सगे सास ससुर हैं तो क्या वो संबंधी का रिश्ता नहीं हुआ? अच्छा चलिए दूसरी बात, चलो ये तो हो गया वो मामू जो इनके यहाँ आना जाना है, पर नहीं आने वाली बात थी तो हमने एक चीज़ और नोटिस की कि यहाँ पर जो है ना वो दूसरे जो मामू है या क्रेज़ी कज़न है वो भी नज़र नहीं आए, उनके पापा भी नज़र नहीं आए, उनके दादा भी नज़र नहीं आए। क्या उन्होंने रिश्ता नाता जो है इस वजह से तोड़ दिया है क्योंकि मुंबई वासी जो हैं उनके रिश्तेदार हैं ये? तो भाई क्या फ़र्क पड़ता है, आप अपने मोहल्ले के हो, आप अपना रिश्ता रखो ना। और हज पे जाने वाली कितनी बड़ी नेमत है कि हर किसी को वो नसीब नहीं होती। दुनिया लोग जो है दुनिया भर का पैसा लेके बैठे रहते हैं, लेकिन जब तक अल्लाह ताला के यहाँ से बुलावा नहीं आता ना तब तक कोई नहीं जा सकता, क्योंकि वो सारा फैसला ऊपर करने वाला है, वही करता है। अगर उसका फ़ैसला हो गया है और उसका फरमान ये आ गया है, उसका हुक्म हो गया है और उसका जो है बुलावा आ गया है तो ही कोई हज पर जा सकता है। नहीं तो तिजोरियों में भरकर पैसे रखो, तिजोरियों में भरकर गहने रखो, दुनिया भर के मकान ज़मीन खरीद लो, अगर नहीं बुलावा आएगा तो अल्लाह ताला आपको नहीं बुलाएगा। तो क्यों नहीं गए भाई? उनके जो मामू हैं, चचा हैं, इनके क्रेज़ी कज़न के, वो सब क्यों नहीं गए? और तो और मैं ये कहना चाह रही हूँ कि जो फुप्पी हैं, फुप्पी आई हैं, देखो फुप्पी उनकी आई हैं जो शायद वहीं रहती हैं, एक कल्लो फुप्पो भी आई हैं और एक जो वहीं रहती हैं वो वाली फुप्पो तो हमें नज़र नहीं आई, जो चश्मा लगाती हैं जो कि वहीं रहती हैं वो वाली फुप्पो हमें नज़र नहीं आई, मे भी शायद उन्होंने रिकॉर्ड नहीं किया हो, लेकिन एक और फुप्पो हैं जो वहीं से थोड़ी सी और दूरी पर रहती हैं, वो आई थी, क्योंकि दूर दराज से लोग आते हैं। पर ये कह रही हूँ इतनी ईगो, इतना अहम, क्या तुम्हारे पास इतना पैसा था, तुम चाहते तो तुम फ़्लाइट पकड़ कर जा सकते थे, तुम एक दिन का स्टे वहाँ पे कर सकते थे, तुम आराम से डॉक्टर खाला के घर में रुक सकते थे, लेकिन नहीं जनाब, अपने आप को बहुत बादशाह समझते हैं, बहुत ज़्यादा अपने आप को ये समझते हैं ना, इसलिए ना खुद आए, ना किसी को आने दिया, ना किसी को जाने दिया, ना किसी को एक बार स्टोरी लगा के कोई विश किया। ये एटीट्यूड नहीं है तो क्या है, ये घमंड नहीं है तो क्या है। चार पैसे आ गए तो आज घमंड हो गए। अरे जब चार पैसे नहीं थे ना तो वही मोदाहा वाले मामू, वही मदाहा वाले सारे लोग जो ना आप लोगों को राशन और बाकी सारी चीज़ें मुहैया कराते थे और आपको मुहस्सर कराते थे चीज़ें खाने पीने के लिए। आज चार पैसे कमाने लगे तो चार पैसे वाले बन गए, घमंड आ गया, गुरूर आ गया। चलिए एक ये तो स्टोरी थी, इसके ऊपर बात करनी थी। एक स्टोरी और लगाई है फ़नी ने, उसके ऊपर भी बात करें जो कि पर्टिकुलरली फ़नी के ऊपर ही है, जिस पर फ़नी ने कुछ कैप्शन भी लिखा है। एक बुजुर्ग अंकल हैं जो बुरी तरह से रो रहे हैं और बता रहे हैं कि उनके बहू बेटों ने उनके साथ क्या किया। तो फ़नी ने ये स्टोरी शेयर की हुई है और उस पर लिखा हुआ है, प्लीज़ अपने Maa-Baap के साथ ऐसा मत करो यार, ये बहुत कीमती चीज़ है, प्लीज़। अच्छा, जब ये इतनी कीमती चीज़ है और दूसरों को सीख दे रहे हो तो क्या तुम्हारे लिए कीमती चीज़ नहीं है, या तुम्हारे लिए वो हल्की चीज़ है क्या जो तुम उनको छोड़कर चले गए थे? तुम्हें ये भी पता है कि तुम्हारी मम्मी के बस की बिल्कुल भी काम नहीं है, उनके लिए नौकरानी तो रख सकते हो, तो क्या नौकरानी नौकर जो है वो कसर पूरी कर सकते हैं? क्या वो हकलाक पूरे कर सकते हैं जो एक बहू बेटा कर सकते हैं, जो बेटे से जो बहू से कह सकती है माएँ जो है, क्या वो नौकर से नौकरानी से करा सकते हैं? और एक टाइम पर तो वो भी लोग अपने अपने घर चले जाते हैं, बहू बेटा तो दिन रात साथ में रहते हैं। तो भाई अगर तुम्हारे बस की ऐसे ही है, तुम्हारे लिए अगर वो कीमती हैं तो उनको लाकर मुंबई रख लो, मना लो। तुम्हारे में मनाने के इतने गट्स होने चाहिए कि तुम उनको मनाओ और मनाने के बाद उनको मुंबई शिफ्ट करा लो, क्योंकि भाई तुम तो आने वाले हो नहीं अब वापस। तुमने तो पैसा दिखाई दे रहा है ना, अंधा पैसा दिखाई दे रहा है, लेकिन जब अल्लाह की मार पड़ती है ना तो ये अंधा पैसा कहाँ गायब हो जाएगा, youtube कहाँ गायब हो जाएगा, पता भी नहीं चलेगा आपको। जैसे एक दिन बहुत ज़्यादा स्टार बन रहे थे ना लोग जब टिकटॉक पर, और टिकटॉक से दुनिया भर के पैसे कमा रहे थे, रातों रात टिकटॉक ऐसे गायब हुआ कि लोग जो ना अर्श से लेकर फर्श पर आ गिरे थे। तो यही youtube का भी है। उसके अलावा तुम लोगों में गुण क्या है, क्या करते क्या हो? अभी तुम्हारा रेस्टोरेंट खुला है क्या? मैंने कहा है ना दो महीने कम से कम अभी और लगेंगे उसको चालू होने में, और डेढ़ महीने में इनके अम्मी पापा हज कर कर आ जाएंगे। ये चाहते तो ये जा सकता था अपने अम्मी पापा को ये छोड़कर भी, क्योंकि जैसे कि बता रही थी ना चालू, ये तो हम पे डिपेंडेंट हैं, वो तो पानी के लिए भी पूछ रहे थे जब हम वहाँ जाते गए थे साथ में।
तो बार बार फ़ोन करते थे, पूछते थे। ये देखो जब वो तुम लोगों के साथ में गए थे, जब वो इतने होपलेस और परेशान हो जाते थे, सोच कर देखो अब तो वो बिल्कुल बिल्कुल अकेले गए हैं। अब किसके ऊपर डिपेंडेंट करके छोड़ दिया है, अब किसके ऊपर डिपेंडेंट रहेंगे वो? तो क्या वो जो पड़ोसी वड़ोसी लोग जो गए हैं या और लोग जो गए हैं, क्या वो अपनी भी ज़िम्मेदारी निभाएंगे और तुम्हारे अम्मी पापा की भी ज़िम्मेदारी निभाएंगे? क्या वो तुम्हारे लिए, तुम्हारी अम्मी के लिए कपड़े धो देंगे? क्या तुम्हारे लिए खाना बना देंगे? वो सारे काम तो उन्हें खुद करने पड़ेंगे ना। कौन सा वहाँ पर फरजाना बाजी साथ में गई है या कोई और फरजाना बाजी वहाँ पर उनको मिल जाएगी। अगर खुद के बहू बेटा गए होते या बेटा गया होता, बेटा को तो सारे काम आते हैं ना, बेटा से क्या काम नहीं करवाती है बहू? कपड़े धुलवाना, वो खुद अपने कपड़े धोता है, खाना बनवाना, ये सारे सब ससुराल वालों के लिए खाना बना सकते हैं, लेकिन अपनी अम्मी पापा के लिए खाना नहीं बना सकते थे। वहाँ पे हज करके आना चाहिए था, डेढ़ महीने में कुछ होने वाला नहीं है। चालू अपी बड़े आराम से रह सकती थी वहाँ पर, पर नहीं, चालू उसको अकेला छोड़ती ही नहीं है, चाहे फिर वो माँ बाप के लिए हो, चाहे फिर वो किसी और के लिए भी हो, लेकिन नहीं, अपने लिए तो सब चीज़, अपनी माँ बाप भी चाहिए, भाई भाभी भी चाहिए, भतीजा भी चाहिए, खाला भी चाहिए, सब चाहिए, अपना भरा पूरा परिवार चाहिए। लेकिन अगर ससुराल वाले की बारी आती है तो ना उनको बेटा प्रोवाइड कराती है, ना उनको बहू प्रोवाइड कराती है। चलिए तो वो स्टोरी की बात करते हैं जो चाल जो फनी ने शेयर की थी, जिसमें वो अंकल रो रहे थे और वो क्या कह रहे थे। वो अंकल रो रहे हैं और रो कर कह रहे हैं, क्या बताऊं आपको, रोटी मिलना मुश्किल हो रहा है। बहू बेटे कहते हैं रोटी नहीं है तुम्हारे लिए, और रो रो के बेजार होकर सारी बातें बता रहे हैं। उनका तरस खा सकते हो लेकिन अपने माँ बाप का तरस नहीं खा सकते हो। मतलब उनको हर चीज़ पैसे से प्रोवाइड करा दी। पैसा इतनी बड़ी चीज़ है जो माँ ममता प्यार मोहब्बत अपने बेटे की माँ के लिए हो जाएगी, माँ की बेटे के लिए हो जाएगी, वो किसी गैर के लिए या किसी कोई भी का, जो काम करने वाले होंगे क्या उनके लिए वो हो सकती है क्या? और भाई हो भी सकती है। मुझे तो सचमुच में ऐसे ही दिखाई दे रहा था, जिस तरह से वो उनसे गले लगकर बेजार होकर रो रही थी ना, उनका जो इमोशन था फरजाना बाजी का वो बिल्कुल रियल लग रहा था। और जबकि ये जो चालू अपी थे ना, इनको तो ना उन्होंने ढंग से प्यार मोहब्बत किया, ना यही ढंग से गले लगना चाहती थी, तो साफ था, नकली दिखाई भी दे रहा था। देखो दिल से मोहब्बत आती है और वो आंखों तक दिख जाती है। आगे वो रो के कहते हैं बहू बेटा रोटी नहीं देते, वो कहते हैं तुम्हारे लिए रोटी नहीं है, कहाँ जाऊँ, सड़क पे जाऊँ क्या, भीख मांगू क्या? देखो इनके माँ-बाप कैसे नाकारा, इनसे भी ज़्यादा नाकारे होंगे वो औलाद जिन्होंने अपने माँ-बाप को रोटी तक के लिए तरसा दिया है। तो दूसरे के दुख को देखकर तो तुम्हें बड़ा दुख आ रहा है, बड़े कैप्शन डाल ले, तो वही वाली बात है ना, ऊंची दुकान फीके पकवान, या फिर दूसरों को नसीहत और खुद को फजीहत। ये सिर्फ स्टोरी डालने के लिए, सोशल मीडिया पे एक्टिव रहने के लिए, इन सब चीज़ शेयर करने के लिए बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन जब दिल पर आती है ना, खुद पर आती है, खुद कर कर दिखाओ उनको। लोग कहते हैं ना कि ऐसा है वैसा है, उनका काम है ये है, कोई काम माँ बाप से बड़ा नहीं होता। अगर है तो बताओ आप मुझे, क्या आप अपने प्रायोरिटी जो है अपने काम से ज़्यादा अपने किसी और चीज़ को दोगे? और कल को तुम्हारी औलाद हो, नन्ही नन्ही सी तुम्हारी औलाद हो, और तुम्हें कहीं ये कहे कि औलाद हमें दे दो और काम तुम ले लो, और या फिर काम के बदले में वो तुमसे तुम्हारी औलाद छीनना चाहे, तो क्या दोगे आप? नहीं दोगे, क्योंकि जब तो तुम माँ बाप बन जाओगे तो तुम्हें, जब तुम माँ बाप बन रहे हो तो तब तुम्हें ये चाहिए कि नहीं, चाहे भले ही हमारा काम ले लो, जैसे ही बच्चे पे कोई भी आपदा आती है तो Maa-Baap सबसे पहले ये कहते हैं चाहे हमारी जो है खून पसीने की कमाई ले लो, चाहे हमें ले लो, चाहे हमारे कुछ भी कर दो, चाहे हमारे शरीर का एक एक कतरा ले लो, लेकिन हमारे बच्चे को कुछ मत करना। तब तो Maa-Baap बन जाते हैं। और जब वही बच्चे बड़े हो जाते हैं ना, तब उन Maa-बापों को ऐसे छोड़ देते हैं जैसे आज इन्होंने छोड़ दिया है। तो क्या इनके Maa-Baap ने परवरिश ठीक नहीं की थी? क्या इनके Maa-Baap का, लेकिन नहीं, उनकी परवरिश नहीं, इनकी संगत ही ख़राब है। पिछले छः साल से सात साल से ये उसको ऐसी फीडबैक दे रही है, ऐसी फीडबैक दे रही है कि उसने आखिरकार वही साबित किया। और कितनी जल्दी भागने की लगी रहती है वहाँ से। देखो तो सही, क्या आप लोगों को नहीं लगता कि इसको एक दो दिन वहाँ पर रुक के आना चाहिए था, देखना चाहिए था क्या जिम्मेदारी है, कैसे है, घर कैसे मैनेज होगा, क्योंकि अम्मी पापा जा रहे हैं घर में तो इनका भी तो घर है ना, तो इनको भी तो देखभाल करना बनता है। हमने कब कहा कि डेढ़ महीने आप यहाँ पर रुको, वैसे भी डेढ़ महीना तो छोड़ो, आप डेढ़ घंटा तक तो रुके नहीं उनके पीठ पीछे, उनके साथ ही गए थे और उनके साथ ही वहाँ से निकल भी लिए। उनकी फ़्लाइट भी नहीं उड़ी थी, उनको एयरपोर्ट भी नहीं छोड़ा था, हज हाउस से ही उनको छोड़ के वहाँ से निकल लिए। तो शर्म आनी चाहिए तुम्हें इस तरह की स्टोरी लगा के लोगों को बहकाते हुए और लोगों को जो ना ये गलत मैसेज देते हुए, जो खुद पे इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते, खुद में सुधार नहीं ला सकते, खुद में कोई अच्छा काम नहीं कर सकते, तो तुम्हें कोई हक नहीं बनता इस तरह की स्टोरी शेयर करने का भी। तो ये कुछ बातें थी आपके साथ शेयर करनी थी। I hope आपको पसंद आई।